जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, इस साल सावन माह में अधिक मास लगने के कारण सावन उनसठ दिनों का यानी दो महीने का होगा। हर तीन साल में एक बार साल का एक महीना अतिरिक्त होता है, जिसे अधिक मास कहा जाता है। आपको बता दें कि इसे मल मास या पुरुषोत्तम मास के नाम से भी जानते हैं। अधिक मास में पूजा पाठ, व्रत और साधना का महत्व काफ़ी बढ़ जाता है। मलमास के दौरान किसी भी तरह के शुभ कार्य करने की मनाही होती है। इस समय किसी भी तरह के शुभ कार्य जैसे मुंडन, विवाह, गृह प्रवेश, नामकरण या किसी भी तरह की कोई नई चीज़ की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, इस साल अधिक मास सावन माह में जुड़ा है, जिस कारण इस बार सावन दो महीने का होगा और अधिक मास की शुरुआत 18 जुलाई 2023 दिन मंगलवार से हो रही है और अधिक मास की समाप्ति 16 अगस्त 2023 दिन बुधवार को हो जाएगी। दोस्तों, अधिक मास के दौरान हिंदू कैलेंडर में एक पूरा महीना बढ़ जाता है। ऐसे में भगवान शिव के भक्तों के लिए सावन में उपासना के लिए पूरे दो महीने मिलेंगे। आपको बता दें कि अधिक मास को पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है, क्योंकि इसके स्वामी स्वयं श्री हरि विष्णु जी हैं। पुरुषोत्तम मास का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। इस माह भगवान विष्णु जी की आराधना और भगवत कथा श्रवण करना बेहद ही पुण्यदायी माना गया है। मान्यता है कि इस मास में किए गए धार्मिक कार्यों और पूजा पाठ का फल अधिक मिलता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, मलमास के दौरान पूजा करने वालों को आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिलती है और उनके घर में सुख शांति बनी रहती है। बता दें कि इस महीने में भगवान पुरुषोत्तम की उपासना करने वाले को हर प्रकार के सुख साधनों की भी प्राप्ति होती है। चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि malmas में क्या नहीं करना चाहिए। तो आपको बता दूं कि अधिक मास या मलमास में मांस, मछली, शहद, मसूर की दाल और उड़द की दाल, मूली, प्याज, लहसुन या किसी भी तरह का नशीला पदार्थ, बासी भोजन, राई आदि चीज़ों का सेवन करने से बचना चाहिए। इसके अलावा इस महीने में नामकरण, श्राद्ध, तिलक, मुंडन, कंछेदन, गृह प्रवेश, संन्यास लेना, यज्ञ कराना, दीक्षा लेना, देव प्रतिष्ठा, विवाह आदि जैसे शुभ व मांगलिक कार्यों को करने से बचना चाहिए।
इसके अलावा अधिक मास में घर, मकान, दुकान, वाहन, वस्त्र आदि की खरीदारी भी नहीं करनी चाहिए। हालांकि शुभ मुहूर्त निकालकर आभूषण खरीदे जा सकते हैं। दोस्तों, अधिक मास में शारीरिक और मानसिक रूप से किसी का अहित नहीं करना चाहिए। इस माह अपशब्द, क्रोध, गलत कार्य करना, चोरी, असत्य बोलना, गृह कलह आदि जैसे चीज़ें नहीं करनी चाहिए। साथ ही तालाब, बोरिंग, कुआं आदि का भी त्याग करना चाहिए। दोस्तों, अधिक मास के दौरान शहद, चुलाई, उड़द, राई, प्याज, लहसुन, गोभी, गाजर, मूली, दाल, तिल का तेल आदि का त्याग करना चाहिए। इन सब चीज़ों का सेवन इस महीने के दौरान पुण्य को समाप्त कर देता है, लिहाजा अधिक मास में इन सब चीज़ों का सेवन करने से बचें। इसके अलावा पुरुषोत्तम महीने के दौरान गेहूं, चावल, सफ़ेद धान, मूंग, जौ, तिल, मटर, बथुआ, सामक, ककड़ी, केला, घी, कटहल, आम, पीपल, जीरा, सौंठ, इमली, सुपारी, आंवला, सेंधा नमक आदि का सेवन करना चाहिए। साथ ही अगर हो सके तो इस महीने के दौरान भूमि में शयन करें और केवल एक ही समय भोजन ग्रहण करें। चलिए अब जानते हैं कि अधिक मास यानी malmas में क्या-क्या करना चाहिए। दोस्तों, धर्म कर्म के कार्यों के लिए अधिक मास बेहद ही उपयोगी माना गया है। इस मास में भगवान कृष्ण और नरसिंह भगवान की कथाओं को सुनना चाहिए, दान पुण्य करना चाहिए। अधिक मास में श्रीमद् भगवत गीता, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ, राम कथा और गीता का अध्याय करना चाहिए और सुबह शाम ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना चाहिए। इसके अलावा अधिक मास में दीपदान का विशेष महत्व है। साथ ही इस माह एक बार ध्वजा दान भी अवश्य करें। इस अवधि में दान पुण्य के कार्य करना, सामाजिक एवं धार्मिक कार्य में साझेदारी करना, वृक्ष लगाना, सेवा दान करना या मुकदमा आदि लगाना कार्यों को करने में दोष नहीं होता है। दोस्तों, अधिक मास में विवाह तय कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो सगाई या कोई अन्य विवाह से जुड़ा कार्यक्रम ना करें। भूमि व मकान खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। साथ ही आप शुभ योग व मुहूर्त में खरीदारी भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप संतान के जन्म संबंधी कार्य भी कर सकते हैं। आपको बता दें कि देवी भगवत पुराण के अनुसार अधिक मास की अवधि में भगवत कथा का श्रवण करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है और उनकी अनकही इच्छाएं पूरी होती हैं। इस मास में शालिग्राम की मूर्ति के समक्ष घर के मंदिर में घी का अखंड दीपक पूरे महीने जलाएं। ऐसा करने से घर में सुख शांति आती है।
दोस्तों, अधिक मास में श्रीमद् भगवत गीता के चौदहवें अध्याय का नियमित पाठ करें। माना जाता है कि ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में उत्पन्न हो रही परेशानियां समाप्त हो जाती हैं। आपको बता दें कि अधिक मास में ब्रह्म मुहूर्त में पूजा पाठ का विशेष महत्व है। साथ ही इस मास में प्रातः स्नान ध्यान के बाद गायत्री मंत्र का जाप करें। मान्यता है कि ऐसा करने से सभी प्रकार के संकटों का नाश होता है। दोस्तों, अधिक मास में घर में विष्णु जी के नामों और मंत्रों के जाप से हवन करना चाहिए। मान्यता है कि इससे घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा और सभी तरह की बीमारियों से छुटकारा मिलता है। और अखंड सौभाग्य के लिए सुहागिनें अधिक मास के पूरे महीने में ब्रह्म मुहूर्त में उठकर पवित्र नदी में स्नान करें और फिर गायत्री मंत्र का जाप करें। मान्यता है कि इससे पति पर आने वाले संकट नष्ट हो जाते हैं और सुहाग को दीर्घायु मिलती है। वैसे तो रोजाना तुलसी पूजा पुण्य फल देती है, लेकिन अधिक मास की पंचमी तिथि पर तुलसी में गन्ने का रस चढ़ाना बहुत ही शुभ होता है। मान्यता है कि इससे देवी लक्ष्मी पूरे परिवार को अपार सुख, संपत्ति और समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। कहते हैं ऐसा करने से जीवन भर धन की कमी नहीं होती है। इसके अलावा अधिक मास के दौरान प्रतिदिन शाम को तुलसी के पौधे के सामने गाय के घी का दीपक जलाएं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें और तुलसी की ग्यारह बार परिक्रमा करें। इस उपाय को करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और घर पर किसी प्रकार का संकट भी नहीं आता है। दोस्तों, भगवान विष्णु को पीताम्बरधारी कहते हैं, जिसका अर्थ है पीले रंग के वस्त्र धारण करने वाला। अधिक मास के दौरान पीले रंग के वस्त्र, पीले फल, पीला अनाज सबसे पहले भगवान विष्णु जी को अर्पण करें। इसके बाद ये सभी वस्तुएं किसी गरीब या ज़रूरतमंद को दान कर दें। ऐसा करने से आपके ऊपर सदैव भगवान विष्णु जी की कृपा बनी रहेगी। चलिए जानते हैं कि अधिक मास की पूजा विधि क्या है। दोस्तों, अधिक मास के समय सुबह सूर्य निकलने से पहले स्नान करके शुद्ध हो जाना चाहिए। फिर साफ वस्त्र धारण करके किसी पवित्र स्थान पर एक कलश में जल भर कर रख लें और कलश की स्थापना करने के बाद उसके ऊपर एक पीला कपड़ा बिछाएं और भगवान कृष्ण व राधा रानी की मूर्ति उस पूजा स्थान पर जरूर रखें या आप लक्ष्मी नारायण की प्रतिमा स्थापित करके विधिवत पूजा करें। इस पूरे महीने विधि विधान से श्री शालिग्राम की मूर्ति की पूजा करें और अगर स्वयं करने में सक्षम ना है तो किसी ब्राह्मण से करवाएं।
श्री शालिग्राम की मूर्ति की पूजा करने से हमारे सारे पाप मिट जाते हैं। इसके अलावा तुलसी के पत्तों पर चंदन से ओम या श्री कृष्ण लिखकर भगवान शालिग्राम को अर्पित करें और शाम के समय दीपदान करें। दोस्तों, अधिक मास के अंत में किसी धातु या किसी कांसे के बर्तन में तीस मिठाई के पीस दान करें। ये बहुत ही पुण्य का काम माना जाता है। ऐसा करने से भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर बरसती है। दोस्तों, अधिक मास के पूरे महीने अपनी श्रद्धा के अनुसार दान पुण्य अवश्य करें। ऐसा करने से आपको बेहद ही लाभ होगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।